माल वाहक ट्रक का भाड़ा बढ़ाने सहीत अपनी विभीन मांगों को लेकर इंदोर की लक्षमी बाई नगर अनाजमंडी में लोकल ट्रास्पोर्ट एशोशेशन ने हर्ताल की जिसमें सोमवार को करीब 55 से अधिक ट्रकों के चक्के थम गए एक तरफ जहां पूरे देश में बैंकों के हर्ताल चल रही है तो वहीं दूसरी ओर लोकल ट्रास्पोर्ट असोशेशन लक्षमी नगर अनाजमंडी इन दौर में 55 से अधिक माल वाहक ट्रकों के चक्के थम गए जहां सोमवार को ट्रक के नहीं चलने से व्यापारियों को काफी परिशानिया उठानी पड़ी ट्रक संचालकों के अनुसार 2016 में माल भाड़ा बढ़ाया गया था जिसके बाद अभी तक बड़ोतरी नहीं हुई है वहीं दूसरी और महंगाई चरम सीमा पर पहुँच रही है यदि दो दिन बाद बैटक में समस्या का कोई निराकरन नहीं निकलता है और हर्ताल करने वाले लोगों की मांगे नहीं मानी जाती है तो वो फिर अपने वाहन खड़े करने के साथ ही हर्ताल पर जा सकते हैं इंदोर से देवेंद्र खन्ना की रिपोर्ट पर राड़ी चलाने के भी मतलब हगदार निरा हमारे को इतना लास हो रहा है नब्य रूपे लिटर डीजल हो गया जो साथ हजार रुपे का बीमा था वो पच्पन हजार रुपे का हो गया फिटनेश और इसमें मतलब हम करनी पा रहा है हम उप्षी ब्यापारियों से मांग कर रहा है कि हमारा बाड़ा कम से कम 40 परसेंट बढ़ाया जाए हमारे को इस पीचे में अध्यक्ट से चर्चा हुई है नारान भाई नारान मानक गर्ग उन्होंनों यह बोला है कि भाई में बाहर हूं दो दिन बाद मतलब गुरुबार के दिन आऊंगा आप गुरुबार तक मेरे लिए रुख जाओ में गुरुबार को आपका प्रेटर पच्छीस पच्पन गाड़ी है हमारे अपकी वांगे पूरी नहीं होती तो आम अभी अपसर हर्ता करेंगे और अंजिकर तरड़्या नहीं कर सकते और लोकल हम बाहर की रोक नहीं रहें हमारा जो लोकल है वही रोक रहा हम इंदो लोकल इंदो रुज्जन देवास जो हमारे गाड़ी चलती उसी के लिए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तरें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें